हेलो दोस्तों, welcome back on my channel. तो आज हम करने वाले हैं satyaprem ki katha मूवी का रिव्यू। तो चलिए इस मूवी का रिव्यू कर लेते हैं। आर्यन और कियारा आडवाणी की जोड़ी ने पिछले साल भूल भुलैया दो के जरिए बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचाया था। यही जोड़ी अब आज रिलीज हुई फिल्म satyaprem ki katha में फिर से दर्शकों के बीच उतर रही है। ईद के मौके पर रिलीज हुई ये फिल्म एक फैमिली एंटरटेनर है, जिसके ट्रेलर में शादी, रोमांस, इमोशन सब नजर आए थे। भावनाएं आहत न हो इस चक्कर में सत्यनारायण की कथा को बदलकर satyaprem ki katha किया गया। लेकिन निर्देशक समीर विद्वांस की ये फिल्म क्या दर्शकों की भावनाएं इस फिल्म के प्रति जगाने में कामयाब होगी? आइए आपको बताते हैं इस रिव्यू में। गुजराती परिवार में रहने वाले सत्यप्रेम यानी कार्तिक आर्यन को Ahmedabad के बड़े बिजनेसमैन की बेटी कथा यानी कियारा आडवाणी से पहली ही नजर में प्यार हो जाता है। लेकिन सत्यप्रेम अपनी फीलिंग्स कथा को नहीं बताता, क्योंकि कथा का पहले से ही बॉयफ्रेंड है। एक साल बाद सत्तू को पता चलता है कि कथा का ब्रेकअप हो गया है, तो वो फिर से उसके पास पहुंचता है और कोशिश करता है। कथा और सत्तू की शादी हो जाती है, लेकिन ये शादी वैसी नहीं है जैसी आम शादियां होती है। आखिर ऐसा क्यों है, क्या वजह है कि कथा शादी के बाद भी सत्तू की नहीं हो पाती है? तो वो जानने के लिए आपको सिनेमाघरों तक जाना होगा। गुजराती परिवेश में बनी इस फिल्म के पहले ही सीन में आप थोड़ा अटपटा सा महसूस करेंगे। लॉ के एग्जाम में फेल हो चुका सत्तू घर में झाड़ू लगाता है, बर्तन मांजता है और उसकी बहन टेबल पर बैठकर नाश्ता करती है। हालांकि इस सब को पचाना पहले ही सीन से उतना आसान नहीं है, लेकिन यही इस फिल्म की बड़ी बात है कि जब आगे जाकर आप सत्तू की पर्सनैलिटी, उसके फैसलों को देखते हैं तो समझ पाते हैं कि जो मर्दानगी की डेफिनेशन तय है, ये सत्तू वैसा नहीं है। कहानी का फर्स्ट हाफ कॉमेडी के साथ कहानी को परोसता है। कुछ जगह हंसी आती है, पर आप ठहाका लगाए या खूब हंसे वो थोड़ा मुश्किल है। सेकंड हाफ में तो एक मोमेंट पर आपको लगेगा कि कहानी खत्म हो गई अब बस, लेकिन तभी फिल्म और आगे बढ़ती है। सेकंड हाफ इमोशन है। कहानी की स्पीड ऐसे है जैसे धीमी आंच पर पकती खिचड़ी, लेकिन जिस तरह के गंभीर विषय को ये कहानी ट्रीट कर रही है उसके लिए इसका धीमी आंच पर पकना कुछ हद तक सही भी लगता है। कहानी की ज्यादा परतें खोली जाएंगी तो स्पॉइलर हो जाएगा, लेकिन इतना मैं जरूर कहूंगी कि निर्देशक समीर विद्वांस ने एक बेहद जरूरी कहानी को पेश करने की कोशिश की है, जिसकी तारीफ होनी चाहिए। एक्टिंग की बात करें तो कार्तिक आर्यन इस फिल्म में भी अपनी उसी ब्राइट स्माइल के साथ फुल ऑन एनर्जी आए हैं, लेकिन सेकंड हाफ में कार्तिक का ठहराव आपको अच्छा लगेगा। सत्तू के किरदार की फिलोसफी है कि सच बोलने से पहले सोचना क्या, और वो यही दिखाते हैं।
इस फिल्म को देखते हुए कार्तिक को देखने के बाद मुझे उनकी पिछली फिल्में जैसे प्यार का पंचनामा और सोनू के टीटू की स्वीटी याद आई और कह सकते हैं कि इस अकेली फिल्म ने उनके सारे पिछले पाप धो दिए हैं। हालांकि कार्तिक satyaprem ki katha से पहले आकाशवाणी जैसी फिल्म भी कर चुके हैं, जो ऐसे ही बेहद गंभीर विषय पर बात करती है। कार्तिक की ये फिल्में हमेशा उनकी फिल्मोग्राफी में चमकती हुई नजर आएंगी। वहीं कियारा आडवाणी ने कथा के किरदार को बखूबी पर्दे पर उतारा है। उनकी आंखें आपको वो दर्द साफ दिखाती है जिसकी बात इस कहानी में कही गई है। कियारा अपने किरदार में खूबसूरत लगी है। गजराज राव और सुप्रिया पाठक हमेशा की तरह कन्विंसिंग लगे हैं। बाकी शिखा तलसानिया के लिए ज्यादा कुछ है नहीं। satyaprem ki katha एक रोमांटिक फिल्म है जो महज रोमांस की नहीं बल्कि उससे आगे की बात करती है। बस इस कहानी को सामने रखते हुए इमोशंस का ज्यादा और मनोरंजन का कम इस्तेमाल है। कुछ जगह पर फिल्म भारी हो जाती है, लेकिन सेकंड हाफ में कई हिस्से ऐसे हैं जो आपको एहसास दिलाते हैं कि जिसे अभी तक हम परफेक्ट समझ रहे थे वो भी खुद को किसी पर थोपना ही है। इस फिल्म में कई कमियां हो सकती हैं, पर यह कहानी एक जरूरी कहानी है जो अपने इमोशंस और मैसेज से आपको सोचने पर शायद अपने नजरिए को बदलने पर मजबूर कर देगी। मेरी तरफ से इस फिल्म को 3.5 स्टार। तो दोस्तों मिलते हैं अगली मूवी के रिव्यू पर।